नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सारे बच्चे बहुत अच्छे होंगे। जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सारे बच्चे बहुत अच्छे होंगे, बहुत प्यारे होंगे। मैं सुशांत शर्मा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ आपके अपने प्लेटफॉर्म SSC Adda247 पर। आपका एग्जाम काफ़ी नज़दीक है aai वालों का, तो aai वालों के लिए मैं कल मैराथन लेकर आ रहा हूँ शाम को पाँच बजे। और पाँच बजे जो मैराथन होगी उसमें मैं लगभग लगभग टू हंड्रेड या हंड्रेड क्वेश्चंस कराऊंगा और उन क्वेश्चंस को आप अच्छे से देखेंगे और निश्चित रूप से आपको वहाँ से कुछ ना कुछ मैटर ज़रूर मिलेगा जो आपके एग्ज़ाम में आएगा, आपके एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी होगा। तो प्यारे बच्चों, आज की क्लास की शुरुआत करते हैं यहाँ पे अड्डा 24/7 पर। और यदि अभी तक आपने ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिएगा हमारे ऐप को, क्योंकि इस ऐप के माध्यम से आप ले सकते हैं premium study material, current affairs, job alerts, daily quiz, subject by quiz, magazines, power capsule, notes and articles और वीडियोस। ये आपको सब मिलने वाला है हमारा ऐप पर। और आज की क्लास की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। जब आप ऐप को डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पर आप कम्युनिटी में देखेंगे science by Sushant sir. तो science by Sushant sir में जैसे ही आप जाएंगे तो आपको मेरी आज की क्लास मिल जाएगी, आप इसको देख सकते हैं वहाँ पर। प्यारे बच्चों, मैं आपसे एक खास बात बता देता हूँ कि जिन बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं किया है SSC Adda247 का चैनल, वो सब्सक्राइब करें। और वर्ल्ड कप स्टार्ट हो चुका है, वर्ल्ड कप वर्ल्ड कप का जो फीवर है ऑन है और विन इंडिया विन, इंडिया जीते, ये हम कामना करते हैं। तो प्यारे बच्चों, वर्ल्ड कप के उपलक्ष्य में अड्डा 24/7 आपके लिए लेकर आया आपका 77% का ऑफ सभी महापैक और लाइव क्लासेस पे। अगर आप कूपन कोड यूज करते हैं वाई सिक्स थ्री थ्री तो आपको मिलेगा डबल वैलिडिटी, डबल वैलिडिटी मिलेगा सभी महापैक और लाइव क्लासेस पे मिलेगा डबल वैलिडिटी। तो प्यारे बच्चों, आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। क्लास में क्वेश्चंस काफ़ी टफ होंगे आज, तो जो बच्चे हमारे हैं आपका, जिन्होंने क्लासेस ज्वाइन की हैं अभी, वो आराम से आंसर देंगे। किसी बात की कोई जल्दबाजी नहीं होगी आपका, किसी बात की कोई जल्दबाजी आपको नहीं करनी है। <clears throat> अब देखो, पहला क्वेश्चन आपके पास, आपसे पूछ रहा है पहला question, which of the following, which of the following, <clears throat> पहले क्वेश्चन का आंसर करेंगे आप। पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि which of the following reflect more sunlight than the other three, sand desert, land covered with fresh snow, plain land या पैडी क्रॉपलैंड। बताएंगे आप कौन सी सबसे ज़्यादा लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा, कौन सा सबसे ज़्यादा लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा, लाइट को सबसे ज़्यादा रिफ्लेक्ट कौन करता है? आंसर बताएंगे सारे बच्चे। हर हर महादेव, हर हर महादेव।
बताएंगे आप जल्दी से, सारे बच्चे बताएंगे आंसर को। Which of the following reflects more sunlight than the other three? Sand desert, land covered with fresh snow, plain land, paddy cropland. बताइएगा आपका। तो आपने आपने जब पढ़ा होगा प्यारे बच्चों, आपने पढ़ा होगा हीट बजट, आपने पढ़ा होगा हीट बजट या जो सोलर एनर्जी होती है, तो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा वो कौन करेगा? Land covered with fresh snow. ये लगभग लगभग मैक्सिमम लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है। तो आप आंसर याद रखेंगे। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? आंसर क्या हो जाएगा आपका? आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों बी आंसर। मैक्सिमम बच्चों का गलत है, एग्जाम से पहले ऐसा ना करें। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि find the power of convex lens if image formed is at distance of 10 centimetre. मतलब ये क्या कहना चाह रहा है प्यारे बच्चे, ये कहना चाह रहा है आपसे कि जो इमेज बन रही है, जो इमेज बन रही है वो कहाँ बन रही है आपका? वो 10 सेंटीमीटर की दूरी पर बन रही है। मतलब ये क्या है आपका, ये क्या है आपका वी, वी दिया हुआ है आपका 10 सेंटीमीटर की दूरी पर। From the lens where the object is placed on the other side lens, U कितना है प्यारे बच्चे? यू है आपका माइनस फोर्टी सेंटीमीटर। तो आपसे पूछेगा पावर क्या होगी आपका, लेंस की पावर क्या होगी? तो कॉन्वेक्स लेंस है, पावर क्या होगी निकाल लेते हैं हम। One upon F equals to होता है वन अपॉन वी माइनस क्या होगा, वन अपॉन यू होगा, क्योंकि लेंस है, लेंस के फॉर्मूले में माइनस आता है बीच में, आप सभी जानते हैं। तो जैसे ही यहाँ पर वैल्यू को पुट करेंगे, one upon F equals to हो जाएगा आपका वन अपॉन वी, कितना आपका दस, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा वन अपॉन फोर्टी। तो यहाँ पर हो जाएगा फोर्टी को हमने कॉमन ले लिया, तो क्या आएगा आपका सर फोर प्लस वन, क्या आएगा फाइव बाई फोर्टी, और यहाँ से एफ इक्वल्स टू आ जाएगा प्यारे बच्चों आठ, क्या आ जाएगा आठ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर। प्लस है माइनस है, प्लस होगा क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस है तो प्लस ही आना चाहिए। पावर का फॉर्मूला होता है पी इक्वल्स टू होता है हंड्रेड बाई एफ, क्योंकि एफ सेंटीमीटर में आपका, तो कितना आएगा हंड्रेड बाई एट आ जाएगा। हंड्रेड बाई एट जब आएगा तो आंसर कितना आएगा आपका, एक दो बचा यहाँ पर आपका, तो कितना आएगा आपका दूनी पंजे, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव डायोप्टर। अब देखेंगे हम क्या आंसर आपका मैच करता है। ट्वेल्व पॉइंट फाइव डायोप्टर क्या आंसर मैच करता है? Yes, twelve point five dioptre, answer will be A. सब बच्चों का आ रहा है। जय हिंद सर, जय हिंद। क्या आप आंसर कर पा रहे हैं सारे बच्चे? क्या आपने ऐसे क्वेश्चन कभी किए हैं? तो एग्जाम से पहले मैं आपको ऐसे क्वेश्चन इसलिए करा रहा हूं क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, ऐसा ही क्वेश्चन आप खुद भी कर सकते हैं, एक क्वेश्चन और करा देता हूं मैं आपको। Find the power of convex lens if the image formed at distance कितने पे आपका 16 सेंटीमीटर पे from the lens where the object कहाँ रखा हुआ है आपका, ऑब्जेक्ट रखा हुआ है आपका 20 सेंटीमीटर पर। तो आप वही फॉर्मूला लगाएंगे, लेंस है तो लेंस के केस में वही फॉर्मूला लगाएंगे, one upon F equal to one upon V minus one upon U. तो यहाँ पर वन अपॉन we कितना है आपका 16 है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, वन अपॉन ट्वेंटी हो जाएगा। तो आप जब एलसीएम वगैरह लेकर इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर कर देंगे, हो जाएगा इतना, यस <clears throat> हो जाएगा, ये भी कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में, आंसर कर देंगे। गुणा भाग करना है वो खुद से कर लेना, आप गुणा भाग खुद से कर लेना, फिर आप पावर का फॉर्मूला लगा लेना। पावर क्या होता है, वन अपॉन एफ होता है आपका, या हंड्रेड अपॉन एफ, अगर एफ सेंटीमीटर में दिया हुआ है तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई दिक्कत आएगी, ये भी आपका क्वेश्चन हो जाएगा। न्यूमेरिकल क्वेश्चंस होते हैं जो आते हैं एग्जाम में aai के, तो जो बच्चे aai की तैयारी कर रहे हैं तो वो न्यूमेरिकल क्वेश्चन को भी देख लेंगे। फिर से हमारे पास कॉन्वेक्स लेंस है तो पावर क्या होगी, पॉजिटिव होगी। आप वैल्यू को पुट करेंगे, वैल्यू को जैसे ही पुट करेंगे तो आंसर आ जाएगा। जैसे मान लीजिएगा कॉन्वेक्स लेंस है आपका, तो यहाँ पर फिर से one upon F equals to हो जाएगा one upon V. One upon V कितना है आपका सर, बीस सेंटीमीटर है आपका, और यू कितना है आपका, यू कितना है आपका साठ सेंटीमीटर, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा वन अपॉन साठ। तो यहाँ पर हम इसको वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा साठ, यहाँ पर आएगा आपका थ्री, यहाँ पर आएगा वन, तो कितना आएगा आपका फोर बाई सिक्सटी, और यहाँ से एफ कितना आ जाएगा, एफ आ जाएगा फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब पावर को रखेंगे यहाँ पर, पावर हो जाएगा हंड्रेड बाई फिफ्टीन, और जब इसको डिवाइड करेंगे तो कितना होगा आपका पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे बचे दस, तो कितना होगा प्यारे बच्चों दस सौ हुआ। फिर पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह छक्का नब्बे फिर से हुआ आपका, तो कितना हुआ आपका पंद्रह छक्का नब्बे पॉइंट सिक्स, और फिर से कितना बचा आपका, फिर से दस बचा, तो पंद्रह छक्का नब्बे इतने डायोप्टर आ जाएगा, और किस में आएगा, प्लस में आएगा। तो याद रखेंगे आपका 6.67 कर दिया आपने आंसर, 6.67 बी आंसर हो गया आपका 6.67। समझ गए आप? हाँ, न्यूमेरिकल है 6.67। आपको पता है जब 6.666 आएगा तो 5 से ज़्यादा वैल्यू होती है तो इसको एक बढ़ा देते हैं, ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है, ये आपने मैथ्स में पढ़ा होगा। तो 6.66 को आप कर सकते हैं आपका 6.7 कर सकते हैं, ठीक है, हो जाएगा आंसर। बहुत अच्छी बात है, अगर आंसर हो रहा है बहुत अच्छी बात है, नहीं हो रहा है तो कोई बात नहीं, ठीक है। आपसे पूछेगा पावर ऑफ लेंस कितनी है आपकी, माइनस टू डायोप्टर है, तो यहाँ डी किसको स्टैंड करता है, इतनी देर से मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ तो निश्चित रूप से आप तो ये छोटे छोटे क्वेश्चंस आप कर लेंगे। अगर पावर दी हुई है आपका माइनस टू डी, तो डी किसको डिनोट करता है, तो सारे बच्चों को पता है डी डिनोट करेगा डायोप्टर को। किसको करेगा, डायोप्टर, क्योंकि पावर जो होती है लेंस की उसको किसमें डिनोट किया जाता है, डायोप्टर में डिनोट किया जाता है। किसमें डिनोट किया जाएगा, डायोप्टर में। तो आंसर बिल भी हो जाएगा ए आंसर।
अगला क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चे, who invented the contact lens. Contact lens किसने इन्वेंट किया? आप जानते हैं आपका जो कॉन्टैक्ट लेंस होता है आपका आंखों में लगाते हैं कॉन्टैक्ट लेंस, ठीक है। अच्छा ये पूछूं मैं, कॉन्टैक्ट लेंस किसका बना होता है, अगर मैं ये पूछूं तो आप आंसर देंगे, कमेंट्स में आंसर देंगे आपका कॉन्टैक्ट लेंस किसका बना होता है। तो प्यारे बच्चों ये डिस्कवर्ड किया था आपका मेरे ख्याल से एडोल्फ गैस्टन यूजेन फिक, तो बी आंसर हो जाएगा। एक बार आप भी कंफर्म कर लेना, ठीक है, क्योंकि मैं भी अभी क्वेश्चंस देख रहा हूँ, ये अभी क्वेश्चन देख रहा हूँ, तो आंसर हो जाएगा इसका बी। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, आपसे अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, purpose of an optical filter. Optical filter क्या होते हैं प्यारे बच्चे? आप जानते हैं कि हम बहुत सी जगह जैसे गाड़ियों में भी ऑप्टिकल फिल्टर लगा लेते हैं, जो चश्मे होते हैं उनमें भी ऑप्टिकल फिल्टर का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल कर लेते हैं? ऑप्टिकल फिल्टर का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो ये जो ऑप्टिकल फिल्टर होते हैं ये क्या करते हैं? Reflect light of different colours, नहीं sir. Dispense light into the component colours, नहीं sir. Reflects light of different colours, transmit and absorb light of different colour, yes. तो क्या करेगा प्यारे बच्चों बताइएगा आपका, ठीक है, क्वेश्चन का आंसर बताएंगे आप सारे के सारे बच्चे। जो पर्पज होता है ऑप्टिकल लेंस का, जो पर्पज होता है वो क्या होता है, जल्दी से आंसर देंगे। Purpose of an optical filter is, बताइएगा आपका सर आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर, बिल्कुल सही बता रहे हैं आपका, डी आंसर हो जाएगा आपका। ये क्या करेगा? ट्रांसमिट करेगा और एब्जॉर्ब करेगा light of different colours, yes, answer will भी हो जाएगा डी आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is the instrument used in submarine to view object above the sea. प्यारे बच्चों जो सबमरीन होती है, सबमरीन में क्या होगा, दो प्लेन मिरर लगे होते हैं। मान लो यहाँ का ऑब्जेक्ट देखना है, कोई ऑब्जेक्ट यहाँ का देखना है, तो एक प्लेन मिरर ये लगा होगा और एक इसके पैरेलल लगा होता है, ठीक है। और यहाँ से आप क्या करते हैं, यहाँ से आप ऑब्जेक्ट को देखते हैं, यहाँ से आएगा रे, यहाँ टकराएगा, यहाँ पर चला जाएगा। तो यहाँ से क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को देखेंगे आप, तो यहाँ पर आएगा पेरिस्कोप। हम किसका इस्तेमाल करते हैं, पेरिस्कोप का इस्तेमाल करते हैं। आंसर बिल भी हो जाएगा डी आंसर, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा, पेरिस्कोप। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि पेरिस्कोप में कितने प्लेन मिरर का इस्तेमाल किया जाता है, तो कितने प्लेन मिरर का इस्तेमाल किया जाता है, दो प्लेन मिरर का इस्तेमाल किया जाता है। सारे बच्चे इस बात को याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे पास।
आप सोचिए total number of image formed by two mirror inclined at 120 degree to each other. प्यारे बच्चों हमारे पास दो मिरर हैं जो एक दूसरे से 120 डिग्री पर रखे हुए हैं, तो ये कितनी इमेज बनाएंगे, ये कितनी इमेज बनाएंगे। Total number of images formed by two mirror inclined at 120 degree to each other is, तो प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर नंबर ऑफ इमेजेस का फॉर्मूला आता है आपका 360 अपॉन थीटा माइनस वन होता है आपका। तो 360 अपॉन थीटा, थीटा कितना होगा आपका 120 डिग्री माइनस वन, तो कितना आएगा आपका 3 माइनस वन कितना आएगा 2 आ जाएगा। तो आंसर आ जाएगा 2। कितनी इमेज होंगी आपका, 2 इमेज होंगी, 3 नहीं होंगी, 2 होंगी, ठीक है। माइनस वन हो जाएगा तो कितनी इमेज बनेंगे आपका, 2 इमेज का फॉर्मेशन होगा। तो आंसर कर देंगे आपका 2 इमेजेस का फॉर्मेशन होगा। अगला क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चे, आपसे पूछ रहा है कि if an image formed by a mirror the left of the object appears on the right and the right appears on the left, this is called. प्यारे बच्चों जब आप मिरर में अपने आप को देखते हैं, आज घर के में जो मिरर होगा उसके सामने खड़े हो जाना और अपने आप को देखना, तो आप देखेंगे जो आपका बायां हाथ होगा वो दायां दिखाई देगा, जो दायां हाथ होगा वो बायां दिखाई देगा। इसको बोलते हैं लेटरल इन्वर्जन, ठीक है। क्या बोलते हैं आपका, लेटरल इन्वर्जन कहते हैं इसको, पार्श्व रूप से उल्टा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा बी आंसर। और लेटरल इन्वर्टेड इमेज कौन फॉर्म करता है आपका, प्लेन मिरर फॉर्म करता है। तो आंसर हो जाएगा आपका यस। सर इवन नंबर आता है तो एक माइनस कर देते हैं, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होता है आपका। देखो अगर सिमेट्रिकल पोजीशन में ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो आप हमेशा एक माइनस करेंगे। अगर एसिमेट्रिकल पोजीशन में रखा होता है ऑब्जेक्ट तो अगर एन का वैल्यू आता है आपका इवन नंबर तो आप क्या करेंगे, एक माइनस कर देंगे, ओड आता तो वही रख लेते हैं। तो वो क्वेश्चंस कभी आते नहीं है, तो आप आंख बंद करके एक को माइनस कर देना हमेशा सही रहेगा, ठीक है आकांक्षा। असल में ये टीचर ये पढ़ाते नहीं है आपका, हो सकता है उनको पढ़ पता ना हो कि ये सिमेट्रिकल सिमेट्रिकल पोजीशन होती है, तो पता नहीं होता है टीचर्स को, मैक्सिमम टीचर्स को। तो मुखर्जी नगर में भी मैं ही पढ़ाता था ये सब चीज़ें, तो बच्चों में कुछ कंट्रोवर्सी हो जाती थी कि सर लूसेंट हम पढ़ रहे हैं, वो किताब पढ़ रहे हैं, वहाँ पे तो ऐसा नहीं है। तो देखो नहीं है कहीं पर, इसका मतलब ये नहीं कि होता नहीं है, टीचर्स नहीं पढ़ाते ऐसा मतलब नहीं है कि ये ये होता नहीं है आपका। तो आपने मैक्सिमम बच्चों ने गलत पढ़ा होता है, तो जब हम लोग सही पढ़ाते हैं तो आपको लगता है कि हम गलत पढ़ा रहे हैं, समझे आप। तो ये चीज़ें रहती हैं। तो आपको तो ये भी नहीं पता है सिमेट्रिकल पोजीशन, ये सिमेट्रिकल पोजीशन पर क्या क्या फॉर्मूले आते हैं। तो आप हमेशा ये याद रख लेना कि जब भी ऑब्जेक्ट को रखा जाएगा आपका बिटवीन टू मिरर, तो वो सिमेट्रिकल पोजीशन में होता है। सिमेट्री का मतलब होता है जब इक्वल भाग में आप तोड़ सकते हैं, काट सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को, तो वो सिमेट्री कहलाती है। और जब इक्वल भाग में डिवाइड नहीं कर सकते तो उसको एसिमेट्रिकल पोजीशन कहते हैं। सही है आप।
हाँ बन जाएगा पिंकी शर्मा, बन जाएगा आपका क्वेश्चन, ठीक है। अब देखो यहाँ पर सर अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, which mirror is used by doctors to examine an eye, ear, nose and throat. प्यारे बच्चों कौन सी मिरर का इस्तेमाल किया जाता है जिसमें डॉक्टर क्या करता है, आपकी नाक, कान, गले को देखता है। कॉनकेव मिरर को यूज किया जाता है, कॉन्वेक्स को, ऑर्डिनरी को, फ्लैट मिरर को यूज किया जाता है। आंसर बताएंगे। तो ये क्वेश्चन तो मेरे ख्याल से सारे बच्चों ने किया होता है आपका कि कौन सी मिरर का यूज किया जाता है, तो यूज किया जाता है प्यारे बच्चों कॉनकेव मिरर का। ए will be the answer हो जाएगा, कॉनकेव मिरर आंसर हो जाएगा, तो आंसर कर देंगे ए, कॉनकेव मिरर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, light travels faster in, light सबसे तेजी के साथ किस में ट्रेवल करती है। अगर मैं बात करता साउंड की, किसकी बात करता, साउंड की। अगर मैं यहाँ पर साउंड की बात करता है कि साउंड किस में ट्रेवल करेगा सबसे तेज, तो साउंड ट्रेवल करता है हमेशा सॉलिड में। सॉलिड की बात किस में करता है आपका, लिक्विड में, और लिक्विड के बाद किस में करता है, गैस में करता है। किस में करता है आपका, गैस में, ठीक है। सबसे ज्यादा साउंड की स्पीड किस में होगी, सॉलिड में होगी। लेकिन लाइट की बात करूं तो लाइट सबसे तेजी के साथ ट्रेवल किस में करता है आपका, वैक्यूम में। आंसर हो जाएगा वैक्यूम। ए नहीं होगा, जो ए बता रहे हैं गलत बता रहे हैं, आंसर हो जाएगा vacuum. D will be the answer. Answer करेंगे आप vacuum, D will be the answer. अगला क्वेश्चन है आपके सामने, अगला क्वेश्चन क्या है हमारे सामने कि which of the following process is responsible for the glittering of air bubbles rising through water. प्यारे बच्चों आपने देखा होगा कि किस प्रक्रिया के द्वारा पानी के माध्यम से उठने वाले हवा के बुलबुले की चमक के लिए जिम्मेदार है। प्यारे बच्चों हवा, जो हवा का बुलबुला होता है आपका, वो पानी में जब ऊपर उठता है तो वो चमकता है, ग्लो करता है। तो वो चमक किसके कारण होती है? ऑप्शन में आपके पास, ऑप्शन में आपके पास reflection of light, refraction of light, total internal reflection of light या स्कैटरिंग ऑफ लाइट। आंसर देंगे आप, किसके कारण ऐसा होता है? आपने कौन सी लैंग्वेज भरा हुआ है वहां पर, आपने कौन सा लैंग्वेज भरा हुआ है, ये महत्वपूर्ण है। कौन सा लैंग्वेज भरा है आपने? सर जब वाटर आइस बनती है तो तब मॉलिक्यूलर की डिस्टेंस कम होगी या ज़्यादा? एंगल बढ़ जाता है, एंगल बढ़ जाता है। जब एंगल बढ़ जाएगा तो डिस्टेंस बढ़ जाता है। जो वाटर मॉलिक्यूल होते हैं उनमें जो एंगल होता है वो 104 डिग्री का होता है। जब वहाँ पर बॉन्डिंग फॉर्म होती है, आइस बनती है, तो एंगल बढ़ जाता है, जिससे उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण ऐसा होता है, ठीक है। तो सारे क्वेश्चंस बता दिए मैंने आपको, रीजनिंग बाई सीवच जो भी है। तो क्या होता है प्यारे बच्चों, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण ऐसा होता है, टीआईआर के कारण ऐसा होता है। टीआईआर डी नहीं होगा आपका, क्या हो जाएगा आपका, टीआईआर, सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, which instrument is used to measure the intensity of light produced by an unknown source in term of a standard source. प्यारे बच्चों किसी अज्ञात स्रोत द्वारा उत्पन्न प्रकाश की तीव्रता को मानक स्रोत के संबंध संदर्भ में मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो उपकरण का नाम होता है आपका फोटोमीटर। किसका इस्तेमाल किया जाता है? Photometer. C will be answer हो जाएगा फोटोमीटर, ठीक है।
बड़े आगे सर क्या हो जाएगा आपका? फोटोमीटर हो जाएगा। हाँ बड़े आगे सर कितना हो जाएगा आपका? फोटोमीटर हो जाएगा। बड़े आगे, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। Mission Bihar police, Bihar police की तैयारी करो, बिहार पुलिस तक रहो। एंगल वगैरह पर ज़्यादा डिबेट मत करो कि क्या एंगल है क्या नहीं है आपका, ठीक है। हमेशा टाइम कम ही रहता है पेपर के लिए, हमेशा टाइम कम ही रहता है पेपर के लिए। आपसे पूछेगा the instrument use to measure the intensity of light is called, बताइएगा जल्दी से आपका कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है आपका लाइट की इंटेंसिटी को मापने के लिए? लूसीमीटर, क्रायोमीटर, साइनोमीटर या बैरोमीटर, बताइएगा आपका कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है आपका लाइट की इंटेंसिटी को मापने के लिए? The instrument use to measure the intensity of light is, बताइएगा जल्दी से आप। आंसर क्या हो जाएगा? वैसे फोटोमीटर होता है, लेकिन फोटोमीटर नहीं तो क्या कर देंगे आंसर आपका ल्यूसीमीटर, क्योंकि बाकी तो नहीं है। क्रायोमीटर टेम्परेचर का हो जाएगा, साइनोमीटर कलर का हो जाएगा, बैरोमीटर प्रेशर का हो जाएगा। तो ये सारे अलग अलग हैं, तो क्या आंसर हो जाएगा? लूसीमीटर हो जाएगा। The lens that collect the ray rays is called. प्यारे बच्चों कौन सा लेंस रे को इकट्ठा करता है? रे को इकट्ठा करता है, एकत्रित करता है। तो आपको पता है जो कॉन्वेक्स लेंस होता है जब उस पर रे पड़ती है तो ये रे को क्या करेगा? इकट्ठा करता है। ये रे को इकट्ठा करेगा, ये रे को क्या करता है? इकट्ठा करता है। तो कन्वर्जिंग, डाइवर्जिंग, प्लानो लेंस या मैनिन क्या होगा? मेनिस्कस लेंस। तो क्या होगा? कन्वर्जिंग लेंस होता है और कॉन्वेक्स लेंस कन्वर्जिंग लेंस होता है। तो आंसर विल भी हो जाएगा ए आंसर। क्या आंसर हो जाएगा? ए आंसर। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास? The phenomenon of light splitting into seven distinct colours when it passes through prism is, बताइएगा आपका क्या कहलाता है आपका, बताइएगा क्या कहलाता है आपका? डिफ्रैक्शन कहलाता है आपका, पोलराइजेशन कहलाता है, डिस्पर्जन कहलाता है या रिफ्लेक्शन कहलाता है? बताएंगे आप आंसर सारे के सारे बच्चे। ये तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, हर बच्चे को आंसर आना चाहिए। देखो अगर निगेटिव मार्किंग नहीं है तो आप सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आए और एलिमिनेशन मेथड लगाएं। एलिमिनेशन मेथड मतलब जो आपको लगता है कि ये गलत है, जो पॉसिबल नहीं है, उसको अलग कर दें। एग्जाम में बिल्कुल कूल रहना होता है। एग्जाम से पहले आपको प्रॉपर नींद लेनी होती है। मान लो आपका संडे को एग्जाम है तो आपको फ्राइडे को भी नींद लेनी होगी और थर्सडे को भी नींद लेनी होगी, क्योंकि सैटरडे की रात को आपको नींद नहीं आएगी। एग्जाम की रात हमें नींद नहीं आती है, ये बात आप मानकर चलें, ठीक है। कहीं आप ये मान लें कि हमें तो नींद आएगी आएगी, तो एग्जाम की रात को नींद नहीं आती है।
तो एग्जाम की रात को नींद नहीं आएगी तो आप पहले से ही सोकर चलें, पूरी तरीके से सोकर चलें और एग्जामिनेशन सेंटर पे टाइम पे पहुंच जाएं, क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चों के मैसेज आएंगे हमारे पास कि सर हमारा पेपर छूट गया, एग्जामिनेशन हॉल पर हम लेट हो गए, ठीक है, हमारे साथ ये घटना हो गई, ट्रेन लेट हो गई सर चार घंटे, हम तो चार घंटे पहले की ट्रेन से गए थे, ट्रेन लेट हो गई। ये हर साल रहता है, हर साल बच्चे कहानी सुनाते हैं, तो वो कहानी आप ना सुनाएं, इसलिए उसका ध्यान रखना आपका। दो ऑप्शन में कंफ्यूजन है तो क्या करें, ठीक है, अकड़म बकड़म बम्बे वो ये खेल लेना वहां पर, ठीक है, हो सकता है कोई ना कोई हो जाए। अब देखो दो ऑप्शन में कंफ्यूजन है, इसमें तो रिस्क लेना पड़ेगा आपको, आप फिफ्टी परसेंट का रिस्क तो लेंगे, है ना। और हमेशा दो में ही कंफ्यूजन ज़्यादा रहता है, चार में से तीन तो निकल, दो तो निकल जाते हैं, दो रह जाते हैं। एग्जाम से पहले डर अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा पोलराइजेशन। क्या हो जाएगा? पोलराइजेशन। अगला क्वेश्चन हमारे पास, ए मायोपिक पर्सन है, मायोपिक पर्सन है तो क्या होगा प्यारे बच्चों, ये कौन सा लेंस यूज करेगा? ये तो याद होगा आपको, कॉनकेव लेंस, क्लास में पढ़ा है, कॉनकेव लेंस यूज करेगा। इसकी पावर है आपका minus one point two five dioptre, power दे रखी है आपका, पावर कितना है आपका minus one point two five dioptre है। तो फोकल लेंथ क्या होगी आपका और लेंस का नेचर क्या होगा? तो फोकल लेंथ का फॉर्मूला हो जाएगा आपका, ठीक है, hundred by minus one point two five dioptre, कितना आएगा माइनस एट्टी, माइनस एट्टी आ जाएगा, माइनस एट्टी सेंटीमीटर। और माइनस का मतलब क्या होगा, कॉनकेव लेंस होगा, कॉनकेव। और प्यारे बच्चों फोकल लेंथ कितना होगा, अस्सी centimetre. D will be the answer. Answer हो जाएगा डी आंसर, सारे बच्चे आंसर करेंगे डी। सर एग्जाम से पहले खुद को शांत क्यों कैसे करें? आप ना सिलेक्शन के बारे में मत सोचो। अब मैक्सिमम स्टूडेंट की दिक्कत होती है, हम एग्जाम से पहले सिलेक्शन के बारे में सोच लेते हैं। आप बस एक टारगेट रखें, एग्जाम जैसा भी आएगा मैं अच्छा करके आऊँगा, बस। सिलेक्शन आपके हाथ में होता नहीं है, आप ना एक्स्ट्रा प्रेशर ले लेते हैं, सिलेक्शन सिलेक्शन सिलेक्शन। और जब हम ज़्यादा जब सोचते हैं ना सिलेक्शन के बारे में, सिलेक्शन होता नहीं कभी, ये वास्तविकता है। जब आप सोचेंगे पैसा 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 पैसा, जब ज़्यादा पैसे के बारे में सोचेंगे पैसा आएगा नहीं, पैसा जाएगा। जब आप सोचेंगे सुख आ जाए सुख आ जाए सुख आ जाए, सुख आएगा नहीं, सुख जाएगा। तो आप जिसके बारे में ज़्यादा सोचते हैं वो आता नहीं, वो चला जाता है, समझे आप? सिलेक्शन के बारे में बिल्कुल ना सोचें, बस ये सोचें कि पेपर आएगा, मुझे अच्छे से करके आना है, बस ये सोच के चलें जब भी आपका एग्जाम हो कि मेरा एग्जाम है, मुझे अच्छे से पेपर देकर आना है, बस। ज़्यादा ना सोचें, ज़्यादा सोचेंगे दिक्कत हो जाएगी आपका।
बढ़े आगे सर। अगला क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चे, अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, आप सोचेगा photo camera which type of lens are use, photo कैमरे में किस प्रकार का लेंस यूज किया जाता है, आंसर बताएंगे आप। फोटो कैमरे में किस प्रकार का लेंस यूज किया जाता है, आंसर बताएंगे। तो जब फोटो कैमरे की बात करता हूं मैं प्यारे बच्चों, तो यहां पर यूज किया जाता है कॉन्वेक्स लेंस। कौन सा लेंस यूज किया जाता है? कॉन्वेक्स लेंस, उत्तल लेंस यूज किया जाता है। फोटो कैमरे में, माइक्रोस्कोप में, आंखों में, इन सब जगह आप कौन सा लेंस यूज करते हैं? इन सब जगह आप यूज करते हैं कॉन्वेक्स लेंस। और कॉन्वेक्स लेंस कैसा होता है? कन्वर्जिंग लेंस होता है, याद रखना कन्वर्जिंग लेंस होता है, रियल इमेज बनाता है। कैसी इमेज बनाएगा? रियल इमेज, ठीक है। बढ़े आगे। जनरल साइंस में यार आप क्या बताऊं मैं, ये पढ़ लो ये मत पढ़ो, जो भी तुम पे आता है उसको पढ़ लो, जो नहीं आता उसको छोड़ दो। एग्जाम से पहले वो कुछ नहीं पढ़ना होता है जो तुम्हें नहीं आता है। जो तुमने पढ़ा हुआ है उसको रिवाइज कर लो, जो नहीं पढ़ा है उसको छूने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब दिन ही कितने रह गए, चार पांच दिन रहे हैं आपके एग्जाम के लिए। और मैं कह दूं ये पढ़ लो ये पढ़ लो तो फालतू की बात। आपने जो नोट्स बना रखे हैं उसको रिवीजन करो, बस रिवीजन करते रहो, रिवीजन करते रहो। मैं तो कहता हूं कि ये क्लास व्लास जो होती है यूट्यूब पर, ये भी बंद कर दो, ये भी बंद कर दो क्लास वगैरह यूट्यूब की। बस बैठ के आराम से पढ़ते रहो, जो नोट्स बनाए आपने, जो हैंड रिटन नोट्स बनाए ना, उनको रिवाइज करते रहो। नोट्स वगैरह तो बनाए होंगे, या पीडीएफ पीडीएफ के पीछे ही कूद रहे हैं आप लोग। पीडीएफ वीडीएफ कुछ काम नहीं आएगी आपकी जितनी बनी हुई है। अब आप देख लोगे एग्जाम से पहले। मैं बार बार एक ही चीज़ पे फोकस करता हूं कि अपने नोट्स बनाए, पर्सनल नोट्स बनाए। पर्सनल नोट्स ही आपके आखिरी समय का साथी होते हैं, पर्सनल नोट्स ही आपको सिलेक्शन दिलाएंगे। ये पीडीएफ वगैरह सिलेक्शन कुछ नहीं दिलाती है, केवल कंफ्यूज करेगी आपको। सिलेक्शन दिलाता है खुद के नोट्स, जो आप क्लास में पढ़ते हैं, जो आप ऐप पर पढ़ते हैं, जो आपके खुद के नोट्स होते हैं, वही सिलेक्शन दिलाते हैं, ठीक है। एडमिट कार्ड अब आना शुरू हो जाएगा, मंडे से एडमिट कार्ड आना शुरू हो जाएगा आपका, ठीक है। आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चे हमारे सामने, आपसे पूछेगा when three colours red green blue of light are mixed up in equal proportion the resultant क्या होगा आपका। प्यारे बच्चों लाइट के तीन कलर हैं हमारे पास, कौन कौन से कलर हैं आपका? एक है आपका ब्लू, एक है आपका ग्रीन, एक है आपका रेड। अगर तीनों कलर को आप मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा यहाँ पर? व्हाइट बन जाएगा। क्या बन जाएगा? व्हाइट। तो व्हाइट कलर का फॉर्मेशन होता है, आंसर बिल्कुल हो जाएगा बी आंसर। व्हाइट कलर का फॉर्मेशन होगा, आंसर हो जाएगा बी आंसर, व्हाइट कलर, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा? व्हाइट कलर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, आप सोचिएगा light colour which has minimum wavelength, वो लाइट कलर कौन सा होता है जिसकी वेवलेंथ मिनिमम होती है? आंसर देंगे जिसकी वेवलेंथ मिनिमम होगी वो कौन सा लाइट कलर होता है।
मिनिमम वेवलेंथ वाला कौन सा होता है? तो याद रखेंगे जो मिनिमम वेवलेंथ होती है, हम जानते हैं विबग्योर, हम किसको जानते हैं? विबग्योर को जानते हैं। ये वायलेट होगा, क्या होगा? वायलेट। वायलेट होगा तो क्या होगा प्यारे बच्चे, इसकी वेवलेंथ कितनी होगी? इसकी वेवलेंथ क्या होगी? मिनिमम होती है। वायलेट कलर की वेवलेंथ मिनिमम होती है और रेड की मैक्सिमम होती है, ये आपने पढ़ा है। वायलेट की मिनिमम होती है और रेड की मैक्सिमम होती है। तो मिनिमम वेवलेंथ किसकी होगी? आपका आंसर क्या हो जाएगा आपका? वायलेट। ठीक है, मिनिमम वेवलेंथ किसकी होगी? वायलेट की होगी। ठीक है, यहां तक। अगला क्वेश्चन क्या हमारे पास, स्पीड ऑफ लाइट कितना है आपका? आप जानते हैं स्पीड ऑफ लाइट कितना है आपका? थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड है। आपसे पूछे ग्लास में कितना होगा speed of light? Speed of light glass में पूछ रहा है तो फॉर्मूला होता है, हमने पढ़ा है क्लास में, सी बाई म्यू। सी कितना है आपका? थ्री इंटू टेन की पावर एट और म्यू कितना है? वन पॉइंट फाइव। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा आपका टू इंटू टेन की पावर एट, क्या आएगा? Metre per second, metre per second आएगा। टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। ठीक है, टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। सारे बच्चे इसको याद रखेंगे, टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। बड़े प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चे। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास? अगला क्वेश्चन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर। किस किस बच्चे का ए आंसर है? बहुत अच्छी बात। अगला क्वेश्चन हमारे पास कि when any object is kept between the two parallel plane mirror. प्यारे बच्चों दो पैरेलल प्लेन मिरर है हमारे पास, और पैरेलल प्लेन मिरर की खास बात क्या होती है, इनके बीच एंगल कितना होगा, थीटा कितना होगा, जीरो होता है। फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे हम? एक ही फॉर्मूला मैंने बताया आपको, n equals to three sixty upon theta minus one. तो कितना आएगा आपका? इनफाइनाइट माइनस वन, क्या आएगा? इनफाइनाइट आ जाएगा, तो आंसर हो जाएगा infinity. D will be the answer हो जाएगा, इन्फिनिटी आंसर हो जाएगा, D will be the answer. ठीक है, यहाँ तक। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर।
आपसे पूछेगा एयर बबल जो होता है इन वाटर, प्यारे बच्चों याद रखना एयर बबल जो होगा पानी में, अगर हम बात करेंगे हवा में तो हवा में काम करता है कॉन्वेक्स लेंस की तरह, लेकिन जब बात करते हैं पानी की तो पानी में काम करता है किसकी तरह आपका, कॉनकेव लेंस की तरह काम करता है। आंसर विल भी हो जाएगा डी, कॉनकेव लेंस की तरह काम करेगा, D will be the answer. आठ बजे की क्लास अब नहीं होती है, आठ बजे की क्लास नहीं होती है, ठीक है, और कुछ दिनों में ये क्लास भी बंद हो जाएगी। तो मेरी क्लास केवल ऐप पर रहेगी। अगर ऐप पर आप एडमिशन लेते हैं किसी भी महापैक में तो आपको मेरी क्लास मिलती रहेंगी, या मेरा साइंस स्पेशल का बैच आप लेते हैं तो आपको मेरी क्लास मिलती रहेंगी, ठीक है। हाँ, यूट्यूब पे क्लास वगैरह मेरी बंद हो जाएंगी। <clears throat> हाँ बढ़े आगे सर। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, for the shaving which type of mirror is used. Shaving के लिए कौन से टाइप का मिरर का इस्तेमाल किया जाता है? कॉनकेव मिरर का इस्तेमाल किया जाता है, प्लेन मिरर का इस्तेमाल किया जाता है, कॉन्वेक्स मिरर या नन ऑफ these. तो याद रखेंगे प्यारे बच्चों, हम किसका इस्तेमाल करते हैं, हम कॉनकेव मिरर का इस्तेमाल करते हैं। हम किसका इस्तेमाल करते हैं, कॉनकेव मिरर का इस्तेमाल करते हैं सेविंग के लिए। आंसर विल भी हो जाएगा ए आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, a ray of white light strike the surface of an object. प्यारे बच्चों एक व्हाइट लाइट है जो सरफेस पे स्ट्राइक करती है। If all the colours are reflected the surface would appear. एक सरफेस पर व्हाइट लाइट स्ट्राइक करती है, कैसी लाइट है, व्हाइट लाइट। अगर ये सारी की सारी लाइट को रिफ्लेक्ट कर दे तो प्यारे बच्चों बताइएगा सरफेस कैसा दिखाई देगा, ये सरफेस कैसा दिखाई देगा, व्हाइट दिखाई देगा। आंसर विल भी हो जाएगा बी आंसर, व्हाइट, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा आपका, व्हाइट दिखाई देगा, बी will be answer. अगला क्वेश्चन है हमारे पास, आप सोचिएगा which of the following types of wave are used in night vision apparatus. तो नाइट विजन जो होते हैं, जो थर्मल कैमरा होते हैं, आपने देखा होगा जब आप बॉर्डर की बात करेंगे तो बॉर्डर पे क्या होगा प्यारे बच्चों, जो थर्मल कैमरा होता है, थर्मल कैमरा में क्या लगे होते हैं, थर्मल कैमरे में क्या लगे होते हैं प्यारे बच्चों, क्या लगे होते हैं, इंफ्रारेड। क्या यूज करते हैं, इंफ्रारेड वेव का इस्तेमाल करते हैं, हम यूज करते हैं इंफ्रारेड वेव का इस्तेमाल करते हैं। तो आंसर विल भी हो जाएगा सी आंसर। क्या आंसर हो जाएगा, सी आंसर, ठीक है। आज की क्लास का हमने काफ़ी क्वेश्चंस कर लिए हैं प्यारे बच्चों। अगर आप हमारा कोई भी बैच लेना चाहते हैं, आपका आप चाहते हैं कि आपकी तैयारी, जिन बच्चों ने अभी तक बैच नहीं लिया है, जिन्होंने अभी तैयारी शुरू नहीं की है, जिनका एग्जाम है उनको तो ऑल द बेस्ट, वो तो अच्छे से पेपर दे के आए अपना, और पेपर दे के आए, पेपर में सिलेक्शन लें, ऐसी हम कामना करते हैं। लेकिन जो बच्चे ऐसे हैं जो अभी तैयारी को शुरू कर रहे हैं, तो प्यारे बच्चों मैं बता देता हूँ, सबसे अच्छा रहता है आपका SSC Mahapack. SSC Mahapack सबसे बेस्ट रहता है SSC Mahapack. जैसे ही आप SSC Mahapack पे जाते हैं, एसएससी पे जाएंगे, SSC Mahapack पे जाएंगे तो यहाँ पर ये सबसे बेस्ट रहता है। और प्यारे बच्चों ये जो SSC Mahapack है आपका, जैसे सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं आप, या अड्डा का महापैक की तैयारी कर रहे हैं, या आप SSC Mahapack की तैयारी कर रहे हैं, तो ये जो SSC Mahapack है प्यारे बच्चों, जब आप कूपन कोड यूज करते हैं यहाँ पर, आप यहाँ पर कूपन कोड यूज करते हैं वाई सिक्स थ्री थ्री, आपने कूपन कोड लगाया वाई सिक्स थ्री थ्री, तो ये बैच आपको मिल जाता है प्यारे बच्चों लगभग सत्ताईस सौ रुपये का, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड का बैच मिल जाता है, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड का ये बैच मिल जाएगा आपको जब आप कूपन कोड यूज करेंगे वाई सिक्स थ्री थ्री। अगर आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी एग्जाम की, मान लीजिएगा आप दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं या बिहार की तैयारी कर रहे हैं, आप बिहार की तैयारी कर रहे हैं, आप बिहार एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, आपका बिहार एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, तो प्यारे जो बिहार एसएससी की तैयारी अगर आप करते हैं, ठीक है, बिहार एसएससी की तैयारी करते हैं तो वहाँ पर आपको ये बैच मिल जाएगा बिहार एसएससी में, बिहार एसएससी में ये बैच मिल जाएगा, ठीक है। आप देख रहे हैं ये बैच है बिहार एसएससी में जो शुरू हो रहा है आपका उनतीस सितंबर से, अक्टूबर से, तेरह अक्टूबर से बैच शुरू हो रहा है आपका इंटर लेवल का, लक्ष्य बैच शुरू हो रहा है आपका इंटर लेवल का। और ये बैच भी आपको नाइन हंड्रेड का मिल जाएगा, मात्र नाइन हंड्रेड का। मतलब आप कोई भी बैच ले सकते हैं Y six three three coupon code लगाकर, और आपको मिनिमम प्राइस में ये बैच मिल जाता है। तो प्यारे बच्चों आज की क्लास में यहीं रोकता हूँ। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, ऑल द बेस्ट, अच्छे से पेपर दे के आए। Thank you very much, bye bye.